kbc global limited के बारे में दोस्तों, कारदा कंस्ट्रक्शन ग्रुप की एक कंपनी है और कारदा कंस्ट्रक्शन जो है उसका कंस्ट्रक्शन का काम है, तो उसी की, उसी ग्रुप की ये एक कंपनी है जिसमें लगातार गिरावट देखी जा रही है। सो इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे आखिर एक्चुअली में हो क्या रहा है, चल क्या रहा है इस शेयर में, एक्चुअली में गिरावट हो क्यों रही है। सब लोग बता रहे हैं होल्ड करो, होल्ड करो, होल्ड करो, लेकिन कब तक होल्ड करें, गिरावट हो क्यों रही है, प्रमोटर अपनी होल्डिंग बेच क्यों रहे हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है दोस्तों। और जो मेन रीजन है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं कि एक्चुअली में गिरावट हो क्यों रही है और प्रमोटर अपनी होल्डिंग बेच क्यों नहीं है और कंपनी के पास फिलहाल क्या है, कुछ है भी या नहीं, या खोखला हो चुकी है। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हुए तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहेगा। और ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे दोस्तों इंफ्रा एंड गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स, यहाँ पर कंपनी ने दिखा रखा है इंफ्रा एंड गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है कारदा कंस्ट्रक्शन डॉट कॉम का, वहाँ पर हम देख रहे हैं। ठीक है, तो इसको क्या प्रोजेक्ट मिला हुआ है यहाँ पर दिखा रखा है कॉन्ट्रैक्ट्स। देखो, Maharashtra state road transport corporation, Mumbai region, Karol road, Vidya Vihar, Mumbai, reconstruction of bus station with sub works at Saha, Shahapur in Thane division. ये इसका मैप दिखा रखा है कि किस तरीके का लेआउट है। ऐसी national health mission, state health society Mumbai, executive engineer DHS, construction of 100 bed bedded MCH wing at district hospital Nashik. Nashik में ये सब इसका, ये भी इसका कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ है। ठीक है, गोवा हाउसिंग बोर्ड यहाँ पर दिखा रखा है, Goa housing board construction of 28 single bedroom flats in sector. मैं ये क्यों बता रहा हूँ, हम ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि कंपनी के पास कुछ ऑर्डर वगैरह, कुछ कॉन्टैक्ट्स वगैरह कुछ है भी या नहीं। ठीक है, क्योंकि किसी भी कंपनी के शेयर को अगर मैं बोलूँ होल्ड करने के लिए तो उससे पहले हमें कुछ देखना तो चाहिए कि एक्चुअली में क्या है, इसके पास कुछ है भी कि नहीं, हम क्यों होल्ड करें। सेक्टर I eight Karti Ponda Goa, ठीक है, गोंडा महाराष्ट्र, नासिक वगैरह से इसको ये मिले हुए हैं। कंस्ट्रक्शन ऑफ 16 डुप्ली duplex bungalows in sector S eight Farmagudi, Farmagudi Ponda Goa. तो इस तरीके से Goa state urban development agency यहाँ से भी मिला हुआ है इसको। ठीक है, 118 इस village for Goa rehabilitation board. इस तरीके से दोस्तों ये इसको empire industrial limited lower Parel Mumbai. तो इसके पास कई ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स हैं दोस्तों मुंबई से, गोवा से, नाजिक, नास, नासिक से, जो इसके पास अभी पूरे नहीं हुए हैं, जो अंडरगोइंग है, चल रहे हैं। ठीक है, तो कंपनी के पास तो अभी कॉन्ट्रैक्ट्स तो हैं, कंपनी के पास बहुत कुछ है दोस्तों अभी।
अब इसमें हम बात करते हैं कंपनी का कुछ फंडामेंटल्स। तो मार्केट कैप एक सौ इक्यावन करोड़ का है, छोटी ही कंपनी है, एक सौ इक्यावन करोड़ का मार्केट कैप है इसका, ठीक है। स्टॉक का P one eight point six nine है, आर ओ सी अच्छा है, ठीक है, आर ओ ई भी इसका अच्छा है लगभग। Intrinsic value three point five two है, डेट इसके पास एट्टी नाइन पॉइंट फाइव करोड़ का है और current price two point four, two point four zero है। रिजर्व कंपनी के पास सेवेंटी एट करोड़ का है, तो कंपनी के पास रिजर्व तो है लेकिन डेट भी है, कंपनी डेट फ्री नहीं है लेकिन बहुत ही कम डेट है, ठीक है। करंट लायबिलिटी सतहत्तर करोड़, करंट एसेट्स दो सौ उनचास करोड़। एसेट्स कंपनी के पास बहुत अच्छे हैं दोस्तों, ये बहुत अच्छी चीज़ होती है। प्रमोटर्स के पास फिफ्टी परसेंट की होल्डिंग है, लगभग ट्वेंटी सिक्स आप बोल सकते हो, ट्वेंटी वन परसेंट की होल्डिंग एफ आई वालों के पास है। तो दोस्तों आपको परेशान नहीं होना है, जिनके पास भी ये शेयर है उनको परेशान नहीं होना है। देखो अगर प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग घटा रहे हैं, यहाँ पर मैं आपको नीचे दिखाता हूँ, प्रमोटर्स ने लगातार होल्डिंग घटाई है, लेकिन उसको खरीदने वाला कौन है, खरीदने वाला कौन है? पैंसठ से प्रमोटर्स ने होल्डिंग कितनी की, fifty, twenty five point nine three percent, लेकिन खरीदने वाला कौन है? एफ आई आई वाले, एफ आई आई वाले इसको खरीदने वाले हैं भाई। या तो किसी पैनी शेयर में मान लीजिए अगर प्रमोटर्स अपनी लगातार होल्डिंग घटा रहे हैं और उसको बाय करने वाला केवल पब्लिक है, तो वहाँ बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाता है। तो ये तो आप भूल ही जाओ कि कंपनी डिलिस्ट होगी, ठीक है। और इसी ग्रुप का, इसी ग्रुप का मैं आपको एक शेयर और दिखाता हूँ दोस्तों, जहाँ पर आपको दिखेगा कि लगातार प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग घटाई है, लेकिन बाय किसने की है। आप आओगे यहाँ पे तो देखोगे, देखो one two three four, fourth number की सबसे बड़ी कंपनी है ये रियल एस्टेट की, फोइनेक्स मिल्स, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे होटल बिजनेस इंडिया, इस तरीके से including Mumbai, Bengaluru, Chennai, Pune. Market cap इसका है तेईस हज़ार दो सौ अड़तालीस करोड़ का। और मैं आपको नीचे दिखाता हूँ, देखो आ जाओ मेरे साथ, मैं आपको दिखाता हूँ एक चीज़ यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स के बाद fifty nine point one six percent की होल्डिंग थी सितंबर दो हज़ार उन्नीस में, अभी कितनी रह गया है forty seven point three two, four लगभग साठ परसेंट से सैंतालीस परसेंट की होल्डिंग रह गई। जून क्वार्टर में भी इन्होंने घटाई है, लगातार अपनी होल्डिंग घटाई है, <coughs> सॉरी फॉर that. लेकिन होल्डिंग बढ़ाई किसने? डी I I वालों ने। केबीसी में बढ़ा, बढ़ा रहे हैं एफ आई वाले, लेकिन इसमें बढ़ा रहे हैं डी I I वाले सोलह परसेंट की, सात परसेंट से सोलह परसेंट की होल्डिंग कर रखी दोस्तों। और एफ आई वालों ने भी कम कसर नहीं छोड़ी है, छब्बीस परसेंट से थर्टी वन परसेंट की होल्डिंग की है। तो आप परेशान क्यों हो रहे हो दोस्तों? इतनी बड़ी कंपनी में जब प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग घटा रहे हैं तो केबीसी में घटा दिया तो क्या दिक्कत हो गई? वो तो पैनी शेयर है दोस्तों, केवल डेढ़ सौ करोड़ का ही तो मार्केट कैप है इसका, और आप परेशान हो रहे हो। मैं इसकी गिरावट की वजह बता दूं। नंबर एक गिरावट, नंबर एक तो सबसे बड़ी वजह यह है कि प्रमोटर्स इसमें लगातार अपनी होल्डिंग घटा रहे हैं, ठीक है। ये एक सबसे बड़ी वजह है, जिसकी वजह से क्या है, लोग अब परेशान हो रहे हैं कि क्या है चल रहा है इसमें, पता नहीं ऐसा क्या चल रहा है। तो मैंने अभी आपको डेढ़ सौ करोड़ की कंपनी आपके सामने है और तेईस हज़ार करोड़ की कंपनी का भी दिखा दिया, उसमें अभी लगातार होल्डिंग घट रही है, तो आपको परेशान नहीं होना है। खरीदने वाला बस केवल प्रमोटर्स के अलावा बेचने वाला, अगर प्रमोटर्स बेच रहे हैं तो खरीदने वाला एफ आई आई और डी आई वाले होने चाहिए। अगर पब्लिक के हाथों में जा रही सारी होल्डिंग तो वो बहुत रिस्की हो जाता है। अब मैं आपको कुछ चीज़ें और दिखाता हूँ कि डीलिस्ट होगी कि नहीं होगी। देखो डीलिस्ट होने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाऊंगा। कुशल लिमिटेड जो कि डीलिस्ट हो चुकी है, यहाँ पर क्या हुआ, नीचे आ गए हम प्रमोटर्स की होल्डिंग में। यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों, प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बेची पैंसठ परसेंट से, पैंसठ परसेंट ही रहने दी, लेकिन एफ आई आई वाले 2019 में ही इसमें माल बेच के निकल गए, ठीक है। तो जो कंपनी डीलिस्ट होने वाली होती है वो कंपनी जो है उसमें देखो सिंटेक्स इंडस्ट्री ये भी डीलिस्ट हो गई, ये भी डीलिस्ट हो चुकी है, ठीक है। प्रमोटर्स की होल्डिंग में हम यहाँ पर आएंगे देखेंगे तो दोस्तों जो कंपनी डीलिस्ट होने वाली होती है उसमें से एफ आई आई और डे वाले माल बेच के निकल चुके होते हैं। देखो 25% की होल्डिंग हुआ करती थी, 4% की होल्डिंग किस पर रहेगी, प्रमोटर्स के पास। लेकिन प्रमोटर्स ने माल बेचा तो माल सारा गया कहाँ, पब्लिक के पास 95%, और एफ आई आई डे वाले पास कुछ भी नहीं, माल बेच के निकल चुके। तो ये तो आप भूल ही जाओ कि कंपनी डीलिस्ट हो गई, क्योंकि माल जो बेच रहे हैं उसको खरीदने वाले कोई साधारण लोग नहीं है, बड़े ग्रुप के लोग हैं, एफ आई आई डे वाले, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। ये जो लोग होते हैं ना, इनके पास बहुत बड़ी टीम होती है, किसकी, किस चीज़ की, एनालिसिस करने के लिए, ठीक है, एनालिसिस करने के लिए। तो आपको परेशान नहीं होना है दोस्तों। एक तो सबसे बड़ी वजह ये है कि कंपनी जो है लगातार मार प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग घटा रहे हैं, ठीक है। दूसरा, प्रमोटर्स तो अपनी होल्डिंग घटा रहे हैं, स्टॉक स्प्लिट भी हुआ है, स्टॉक ने बोनस भी दिया है, ठीक है। इसके अलावा मैं एक को आपको एक चीज़ और दिखा दूं शायद, जो आपको शायद पता है कि नहीं, I don't know. एक और वजह है जिसकी जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखो यहाँ पे क्या देखा रखा है, दिखा रखा है यहाँ पे KBC global limited A S M list. ये दोस्तों रेड फ्लैग में है अभी, किसमें है, रेड फ्लैग में, एफ एल ए जी। ये कंपनी अभी रेड फ्लैग में चल रही है मित्रों, मेरे भाइयों, मेरे सर, मेरे दोस्तों, ये कंपनी किसमें अभी रेड फ्लैग में चल रही है और स्टेज वन में है, तो इसका भी असर पड़ता है शेयर पे। रेड फ्लैग का मतलब होता है कि रेड फ्लैग, खतरे की झंडी, ठीक है। अब खतरे की झंडी रेड फ्लैग का मतलब क्या होता है, बीएसई इसको एनएसई जो है शेयर को ले लेती है अपने रेड फ्लैग में, उसमें इंक्वायरी बिठाती है कि एक्चुअली में इसमें चल क्या रहा है, ठीक है। अगर कंपनी में कुछ बड़ी कोई इनसाइडर ट्रेडिंग होती है, बड़ी कोई बल्क डील होती है इलीगल तरीके से, या फिर कोई शेयर अच्छा खासा रिटर्न एकदम से देता है, भागता जा रहा है, तो उसके बाद उस पर क्या होता है, फिर उसको रेड फ्लैग में ले लिया जाता है और उसकी कुछ इंक्वायरी वगैरह होती है। दोस्तों कंपनी ने 2018 से 2021 तक साढ़े छः पाँच सौ परसेंट का रिटर्न दिया था। उसके बाद कंपनी में गिरावट हुई, ठीक है, यहाँ से कंपनी में गिरावट देखने को मिलती है और यहाँ से आप देखोगे, मैं आपको फाइबर का चार्ट ओपन करके दिखाता हूँ, तो यहाँ से कंपनी में गिरावट देखने को मिली थी इस जगह से, ठीक है, अक्टूबर 2021 के बाद। 2021 में ही तो सर इसने बोनस और स्प्लिट किया था, तो उसके बाद बोनस स्प्लिट करने के बाद शेयर एडजस्ट होता है, ठीक है, शेयर एडजस्ट हुआ, उसके बाद शेयर ने चलना शुरू ही किया ही था, फिर क्या हुआ, शेयर ने चलना शुरू किया ही था, लेकिन उसके बाद मार्केट ने भी साथ नहीं दिया, तो ये भी एक वजह है। और भाई प्रमोटर्स लगातार होल्डिंग घटा ही रहे हैं, तो मेरा समझ में, मेरा जो समझाना चाह रहा हूँ आपको, मैं जो बताना चाह रहा हूँ आपको, शायद आपकी समझ में आ चुका होगा। सबसे बड़ी वजह जो है वो ये है कि स्टॉक रेड फ्लैग में चल रहा है, ठीक है, और स्टॉक में लगातार प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग घटा रहे हैं। प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग क्यों घटा रहे हैं? ऐसा नहीं होता है कि प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग घटा रहे हैं तो उसमें कोई कमी है, ऐसा कुछ नहीं होता भाई। खरीदने वाले भी तो इसको एफ आई आई वाले हैं, तो आपको परेशान नहीं होना है। जिनके पास ये शेयर है दोस्तों आप होल्ड कर सकते हो। अब मैं कहूँ आपको कि मैं ही बेच दियो, बेच के निकल जाओ, सारे शेयर कल ही बेच दो, अट्ठासी नब्बे परसेंट की गिरावट के बाद आप लॉस बुक करके कौन सा क्या उखाड़ लोगे, कुछ नहीं होने वाला, तो होल्ड कीजिए। बाकी पेनी शेयर हैं दोस्तों, इनमें ये गिरावट होती है। पेनी शेयर डेढ़ सौ करोड़ का मार्केट कैप है, अस्सी नब्बे परसेंट की, ये कोई पहला शेयर नहीं है शेयर मार्केट में। ये केबीसी जो शेयर है, केबीसी, ये कोई पहला शेयर नहीं है जिसमें इतनी गिरावट हो रही है। पेनी शेयर उठा के देख लीजिए, सौ में से आपको नब्बे शेयर ऐसे मिलेंगे जिसमें नब्बे परसेंट की गिरावट होती है। तो I think आपकी समझ में आ चुका होगा शेयर भागेगा कब, शेयर चलेगा कब। दोस्तों हम यहाँ पर एक देख रहे हैं, ये सबसे जो मतलब इसका सबसे जो लोवेस्ट पॉइंट है वो कहाँ पर है, एक रुपये बानवे पैसे। अभी कहाँ चल रहा है, दो रुपये तैंतीस पैसे। तो ये अगर एक रुपये बानवे पैसे तक भी आता है ना, तब भी आपको कोई ताज्जुब वाली बात नहीं है, क्योंकि पेनी शेयर है, इसकी कोई लिमिट नहीं होती कहाँ तक गिरेगा। ये 99% के तक की गिरावट भी दिखा सकता है, ठीक है। वो टनला फाट, टनला से प्लेटफॉर्म शेयर देखा आपने कितनी गिरावट हुई थी, उसके बाद उसने कितना रिटर्न निकाल के दिया। तो भाई रियल एस्टेट है, चल नहीं रहा है, अच्छे अच्छे शेयरों में गिरावट हो रही है। और आपको दिखाई दिया फोनेक्स मिल में शेयर भी बेच के निकले, फोनेक्स मिल शेयर जो है वो भी सेम इसी का शेयर है, उसमें भी तो लगातार होल्डिंग घटाई है, लेकिन खरीदने वाले पब्लिक नहीं है, डी I वाले और एफ I वाले हैं। तो परेशान नहीं होना दोस्तों। बाकी मैं आपको और कुछ नहीं कह सकता, जो गिरावट हो रही है उसका रीजन बता दिया, ठीक है, और रेफरेंस में आपको और शेयर दिखा दिए। डीलिस्ट तो कंपनी होगी नहीं, ये तो आप भूल ही जाना, कंपनी के पास कॉन्ट्रैक्ट्स भी पड़े हुए हैं, ठीक है। सो ठीक है दोस्तों, आपके समझ में कुछ, कुछ भी आया हो, अगर आपकी, आपके समझ में अगर कुछ भी कंट्रीब्यूशन हुआ हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और कमेंट्स करके जरूर बताइएगा किसके पास कितने शेयर हैं और किस प्राइस पर हैं, ताकि कुछ डिस्कस भी किया जा सकेगा। Thanks for watching दोस्तों एंड सब्सक्राइब now.